आज हम बात करने वाले हैं टैबलेट विगोरा। ये देखिए ये वाला जो एग्जैक्टली टैबलेट वायग्रा की कॉपी है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि टैबलेट विगोरा टैबलेट वायग्रा से कैसे इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक किया जा सकता है, टैबलेट विगोरा और टैबलेट वायग्रा के क्या यूजेस है, इसका डोज क्या है, इस टैबलेट विगोरा या फिर टैबलेट वायग्रा के side effects और ओवरडोज क्या है, और किन लोगों ने ये टैबलेट विगोरा या टैबलेट वायग्रा नहीं लेनी चाहिए। तो इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिए। Welcome to ThinkPill, मैं हूं डॉक्टर रूपल और MedKYC के नए एपिसोड में फ्रेंड्स आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। MedKYC के सीरीज में दिखाए गए मेडिसिन किसी भी तरह का मेडिकल रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ आपकी इंफॉर्मेशन के लिए है। इस सीरीज में जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाता है वो किसी भी तरह से आपके मेडिकल प्रैक्टिशनर या फैमिली डॉक्टर को रिप्लेस करने की कोशिश नहीं है। किसी भी तरह का सेल्फ मेडिकेशन या बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के मेडिसिन लेना आपकी जान के लिए खतरा हो सकता है। तो चलिए बात करते हैं टैबलेट विगोरा या टैबलेट वायग्रा के बारे में। ये इस तरह का दिखता है। मेरे पास दो टाइप की टैबलेट्स है। आ, ये है विगोरा 50 और ये है विगोरा 100। ये रेड कलर की टैबलेट्स है जो त्रिकोण शेप की है। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह की आती है। ये टैबलेट विगोरा 100 है और ये टैबलेट विगोरा 50 है। इसमें फ्रेंड्स टैबलेट विगोरा और वायग्रा में एक फर्क ये है कि टैबलेट वायग्रा ब्लू कलर की आती है और इसको ब्लू पिल की तरह बहुत फेमस है, और ये टैबलेट विगोरा जो है ये रेड कलर की आती है। टैबलेट विगोरा का थोड़ा सा शेप भी इससे अलग है। ये टैबलेट विगोरा त्रिकोण शेप की है और टैबलेट वायग्रा उसका शेप थोड़ा सा अलग है। तो फ्रेंड्स ये टैबलेट विगोरा 100 के टैबलेट पर एम्बॉस किया हुआ है। ये देखिए यहाँ पे 100 का टैबलेट जो है उस पर 100 लिखा हुआ है। ये मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ एक बार। ये देखिए आप देख सकते हो इस पर 100 लिखा हुआ है, एम्बॉस किया है। तो फ्रेंड्स ये जो टैबलेट्स है ये स्ट्रिप ऑफ 4 यानी कि 4 टैबलेट के स्ट्रिप में अवेलेबल है। फ्रेंड्स ये जो है ये एक बॉक्स पैकिंग में आती है और इसके अंदर एक इंफॉर्मेशन लीफलेट है। ये देखिए इस तरह का जो ये मेडिसिन के बारे में जानकारी देती है। विगोरा 100 का कॉस्ट है एक सौ सोलह रुपए और विगोरा 50 का कॉस्ट है 78 रुपीज। इसको मैन्युफैक्चर किया है जर्मन रेमेडीज ने। ये विगोरा 25 के स्ट्रेंथ में भी मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है। तो फ्रेंड्स ये टैबलेट विगोरा मैंने इसलिए सिलेक्ट किया है क्योंकि ये एग्जैक्टली एग्जैक्टली टैबलेट वायग्रा के जैसी है। इसका मतलब ये है कि टैबलेट वायग्रा में जो मेडिसिन आती है Sildenafilcitrate, वो सेम है टैबलेट विगोरा में। लेकिन टैबलेट वायग्रा 100 का कॉस्ट है 1055 रुपीस का, यानी कि एक हजार पचपन रुपए का, जिसे मैन्युफैक्चर किया है फाइजर ने। जबकि टैबलेट विगोरा जो है, विगोरा 100, इसका कॉस्ट सिर्फ एक सौ सोलह रुपए का है, यानी कि 116 रुपीस का। और दोनों मेडिसिन में सेम इंग्रेडिएंट है जो है Sildenafilcitrate. तो फ्रेंड्स, ये Sildenafilcitrate अक्सर डॉक्टर्स इरेक्टाइल डिसफंक्शन और पल्मोनरी हाइपरटेंशन के ट्रीटमेंट में प्रिस्क्राइब करते हैं। फ्रेंड्स, ये टैबलेट विगोरा एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है और इस मेडिसिन को बिना प्रिस्क्रिप्शन के यूज करना खतरनाक है। तो चलिए अब देखते हैं कि ये टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, किस तरह से Sildenafilcitrate काम करता है। जैसे कि मैंने पहले कहा, ये टैबलेट विगोरा इरेक्टाइल डिसफंक्शन के ट्रीटमेंट के लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है। जब सेक्सुअल स्टिमुलेशन होता है तब ब्रेन का नर्वस सिस्टम पेनिस के इरेक्टाइल टिश्यू, वो मांसपेशी जिससे पेनिस का इरेक्शन होता है, इस टिश्यू में ब्रेन का nervous system nitric oxide release करता है। तो नाइट्रिक ऑक्साइड एक प्रकार के एंजाइम को स्टिमुलेट करता है जिसे बॉडी में केमिकल जो जिसका नाम है सीजीएमपी, जिसको कहा जाता है साइक्लिक गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट, रिलीज होता है। ये केमिकल सीजीएमपी पेनिस के रक्त की धमनियों को फुला देता है, मींस पेनिस के ब्लड वेसल्स को डायलेट कर देता है, जिसकी वजह से पेनिस का इरेक्शन होता है। तो जब आप ये टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate लेते हो तो ये जो केमिकल सीजीएमपी है जिसके बारे में हमने बात की, ये Sildenafilcitrate ये केमिकल को नष्ट या फिर खत्म होने से रोकता है। इसलिए पेनिस के ब्लड वेसल्स लंबे समय तक भरे हुए या फिर डायलेटेड रहते हैं, जिसकी वजह से लंबे समय तक पेनिस का इरेक्शन बरकरार रहता है। तो इस तरह Sildenafilcitrate यानी कि टैबलेट विगोरा इरेक्टाइल डिसफंक्शन में हेल्प करता है और इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक करता है। तो अब तक हमने देखा कि टैबलेट विगोरा के क्या कंटेंट्स है, इसका कॉस्ट क्या है, टैबलेट विगोरा कैसे काम करता है, कब टैबलेट विगोरा लेना चाहिए। अब आगे के वीडियो में हम जानेंगे कि टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate के side effects क्या है, इसके डोज और ओवरडोज से क्या होता है, इसके बारे में जानकारी लेंगे, और किन लोगों ने ये टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate या फिर टैबलेट वायग्रा को नहीं लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपको इस वीडियो से महत्वपूर्ण जानकारी मिल रही है तो इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए। लाइक देने में कंजूसी मत कीजिए, लाइक्स देना बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। और जो हमारे चैनल पर नए हैं उनका हमारे ThinkPill के परिवार में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी फ्री ऑफ कॉस्ट है और सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस पब्लिश करूं तो तुरंत इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं कि टैबलेट विगोरा यानी कि टैबलेट वायग्रा यानी कि Sildenafilcitrate के side effects क्या है। सिल्डेनाफिल आपके ऑप्टिक नर्व यानी कि आपकी आंखों की नसों का ब्लड सप्लाई कम कर सकता है, जिसकी वजह से इंट्राऑक्यूलर प्रेशर यानी कि आपके आंखों के अंदर का ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, जिसकी वजह से रेटिनल डिटैचमेंट के कारण आंखों की रोशनी जा सकती है और व्यक्ति अंधा हो सकता है। ये खास करके उन लोगों में कॉमनली होता है जो दिल के मरीज है, जिनको अनकंट्रोल्ड हाइपरटेंशन है या हाई कोलेस्ट्रॉल है या फिर अनकंट्रोल्ड डायबिटीज है, जिसकी वजह से उनको पहले से ही आंखों में प्रॉब्लम है। इन लोगों में Sildenafilcitrate की वजह से ब्लाइंडनेस हो सकता है, जिसको हम non arteritic anterior ischaemic optic neuropathy भी कहते हैं। इसके अलावा कुछ रेयर केसेस में सडन हियरिंग लॉस यानी कि अचानक से आपकी सुनने की शक्ति बंद हो सकती है, जिसकी वजह से अमेरिका यानी कि यूएसए में 2007 से सभी Sildenafilcitrate के ब्रांड्स पर एक वार्निंग जारी की गई है, जो ये टैबलेट Sildenafilcitrate लेने वालों को वार्निंग देती है। टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate, ये टैबलेट, टैबलेट वायग्रा, इसके रेगुलर यूज से मसल ब्रेकडाउन भी होता है, जिसे हम मेडिकल टर्म्स में रैप्डोमायोलाइसिस भी कहते हैं। इसके अलावा जो छोटे मोटे side effects हो सकते हैं वो है सरदर्द, इनडाइजेशन, नींद न आना, लूज मोशंस, चक्कर आना, पेशाब का लाल रंग हो जाना और पेशाब करते समय बहुत दर्द होना, हथेलियों और पैरों के तलवों में जलन होना, पेनिस के इरेक्शन के वक्त पीड़ा या दर्द होना एक्सेट्रा। इस तरह के side effects भी हो सकते हैं। ये तो बात हुई टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate यानी कि टैबलेट वायग्रा के side effects के बारे में। तो चलिए अब नजर डालते हैं कि इसका डोज क्या है। जैसे कि मैंने पहले कहा कि टैबलेट विगोरा या Sildenafilcitrate या टैबलेट वायग्रा तीन स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, 25, 50 और 100 मिलीग्राम। तो फ्रेंड्स, इरेक्टाइल डिसफंक्शन में इसका जो रिकमेंडेड डोज है वो है 50 मिलीग्राम पर डे। इसका इनिशियल या स्टार्टिंग डोज है 25 मिलीग्राम पर डे और इसका मैक्सिमम डोज है 100 milligram per day. Erectile dysfunction के लिए इस टैबलेट को आधा से एक घंटा सेक्स के पहले लिया जाता है। यहाँ पर एक बात मैं आप सभी से कहना चाहूंगी, टैबलेट विगोरा या Sildenafilcitrate या टैबलेट वायग्रा ये सिर्फ पेनिस के इरेक्शन को बरकरार रखने में काम आता है। ये टैबलेट सेक्स की इच्छा या सेक्स ड्राइव को बढ़ाने में कोई भी मदद नहीं करता, इसलिए इस टैबलेट को लेकर आप सेक्स ड्राइव या सेक्स का लिबिडो नहीं बढ़ा सकते। अगर आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन नहीं है और आप ये टैबलेट लेते हो तो आपके सेक्स लाइफ में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, सिर्फ आपको इसके side effects होंगे। आप देखते हैं कि इस टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate यानी कि टैबलेट वायग्रा का ओवरडोज क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इस टैबलेट का ओवरडोज तब होता है जब आप एक दिन यानी कि 24 आवर्स में Sildenafilcitrate 100 मिलीग्राम से ज्यादा डोज ले। ओवरडोज में वॉमिटिंग और लूज मोशंस होता है और आंखों की नसों को इरिवर्सिबल डैमेज हो सकता है, जिससे आपको अंधापन आ सकता है। दिल की धड़कनें बढ़ जाती है, जिसे हम टैकीकार्डिया कहते हैं। ऑल्सो सिवियर मसल ब्रेकडाउन हो सकता है, जिसे हम रैप्डोमायोलिसिस कहते हैं। लेकिन इस टैबलेट की वजह से अब तक डेथ्स रिपोर्ट नहीं हुए हैं। चलिए अब देखते हैं कि ये टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate यानी कि टैबलेट वायग्रा किन मेडिसिन या फिर दवाइयों के साथ रिएक्शन करता है और किन मेडिसिन को टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate या फिर टैबलेट वायग्रा के साथ नहीं लेनी चाहिए। जो एचआईवी के पेशेंट्स रिटोनावीर मेडिसिन ले रहे हैं उनको ये टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate या फिर टैबलेट वायग्रा नहीं लेनी चाहिए। ऑल्सो ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स जो एम्लोडिपिन और अल्फा ब्लॉकर्स जैसे कि टैबलेट मिनीप्रेस और नाइट्रेट्स जैसे कि टैबलेट आइसोर्डिल और सबलिंगुअल आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट टैबलेट सॉर्बिट्रेट ले रहे हैं, इन सब मेडिसिन के साथ टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate या फिर टैबलेट वायग्रा रिएक्शन करता है, इसलिए इन लोगों ने टैबलेट विगोरा को नहीं लेना चाहिए। ये टैबलेट को अल्कोहल के साथ बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। कई बॉडी बिल्डर्स और स्पोर्ट्स खेलने वाले इस टैबलेट को अपना परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए लेते हैं, लेकिन इसका कोई मेडिकल प्रूफ या कोई भी मेडिकल एक्सप्लेनेशन नहीं है। ये सिर्फ एक रूमर यानी कि अफवाह है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि किन लोगों ने ये टैबलेट विगोरा यानी कि Sildenafilcitrate यानी कि टैबलेट वायग्रा नहीं लेनी चाहिए, किन लोगों में टैबलेट विगोरा कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। तो जिन लोगों को लिवर का प्रॉब्लम है, किडनी का प्रॉब्लम है, उनको ये टैबलेट नहीं लेनी चाहिए। ऑल्सो जिन लोगों को लो ब्लड प्रेशर की तकलीफ है उन लोगों ने ये टैबलेट विगोरा को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी को हाल ही में स्ट्रोक या हार्ट अटैक आया हो उन लोगों ने Sildenafilcitrate नहीं लेना चाहिए। जो लोग हेरिडिटरी डीजेनरेटिव रेटिनल डिसऑर्डर्स यानी कि अनुवांशिक आंखों की बीमारियों से पीड़ित है उनको ये टैबलेट बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। फ्रेंड्स, इस मेडिसिन को बच्चों में यूज नहीं करना चाहिए और 18 इयर्स यानी कि 18 साल से ज्यादा की उम्र वालों में ही, वो भी डॉक्टर की एडवाइस पर ही यूज करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आखिर में ये कहना चाहूंगी कि अगर आप किसी भी तरह की होम्योपैथिक मेडिसिन, आयुर्वेदिक मेडिसिन या हर्बल मेडिसिन या फिर कोई हेल्थ सप्लीमेंट ले रहे हो तो ये टैबलेट लेने से पहले आपके फैमिली डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म कीजिए ताकि आप साइड इफेक्ट से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको कोई प्रश्न या प्रतिक्रिया हो तो उसे प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। अगर आपको इस वीडियो से महत्वपूर्ण जानकारी मिली हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.